नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और मैं हूं आपके साथ श्रुति। दिल्ली विधानसभा चुनाव में मिली हार के बाद अब भाजपा ने नया प्रदेश अध्यक्ष बनाने का मन बना लिया है। जी हां, बता दें आपको कि इसकी प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है। अगर बात करें दिल्ली विधानसभा चुनाव की तो दिल्ली विधानसभा चुनाव में 70 में से भाजपा 8 सीटें ही जीत पाई थी और उसके बाद अगर बात करें भाजपा प्रमुख manoj tiwari की तो उन्होंने इस्तीफे की पेशकश की थी, लेकिन उन्हें, अ, लेकिन उन्हें अगले नियुक्त किए गए पद, पद से पहले, यानी कि बता दें आपको कि अगला प्रदेश अध्यक्ष चुनने तक उन्हें अपने पद पर रहने को कहा गया था। वहीं बताते चले कि यहाँ पर अब भाजपा ने नया प्रदेश अध्यक्ष बनाने का मन बना लिया है और इसके लिए प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। मंगलवार और बुधवार को सांसदों विधायकों से इसके लिए राय भी मांगी गई है। बता दें आपको कि इन, अगर इस पद की बात करें तो इस पद की रेस में काफ़ी लोग हैं, जहां पर अगर बात करें अनिल जैन, पवन शर्मा और इसके अलावा परवेज साह-, साहिब सिंह, यानी कि ब-, अगर यहाँ पर देखा जाए तो कई लोगों ने इस पद की पर रुचि जताई है। बात करें गौतम गंभीर की, जहां पर, अ, गौतम गंभीर, मीनाक्षी लेखी, इन सब ने इस पद के लिए, अ, जो है यहाँ पर, अ, रुचि दिखाई है। अब इसी के साथ ही बता दें आपको कि अब देखना होगा कि किस तरह से यहाँ पर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष कौन बनाया जाएगा, नया प्रदेश अध्यक्ष। वहीं 16 नवंबर को जब तिवारी यहाँ पर, अ, जो है तिवारी को जब, अ, यहाँ अध्यक्ष बनाया गया था, वहीं 2017 में एमसीडी ने में भाजपा ने बड़ी जीत हासिल की थी। और इन सब के बाद अब कहा जा रहा है सूत्रों के अनुसार कि, अ, आगामी नागरिक चुनावों क-, तक जो है तिवारी को यहाँ पर मौका दिया जाना चाहिए। अब ऐसे में देखना होगा कि क्या manoj tiwari को लेकर जल्द ही भाजपा कोई फैसला सुनाएगी, जहां पर प्रदेश अध्यक्ष बनाने की मांग अब जो है की जा रही है। जहां पर बता दें आपको कि राय मांगी गई है, वहीं सुझाव भी मांगा गया है सांसदों विधायकों से। वहीं अब बा-, बात करें अगर manoj tiwari की तो manoj tiwari ने इस्तीफे की जब पेशकश की थी तो उन्हें, अ, कहा गया था कि जब तक कोई नया प-, किसी, किसी और को नया ये पद नहीं मिल सकता है, किसी नए व्यक्ति को नए पद नहीं मिलता है, तब तक वो इस पद पर बने रहें। वहीं अब सूत्रों के अनुसार कहा जा रहा है कि आगामी नागरिक चुनावों तक तिवारी को मौका दिया जाना चाहिए। अब देखना होगा। वहीं बता दें आपको कि जहां पर अगर, उम, प्रदेश अध्यक्ष की बात की जाए तो इस पद में कई लोग जो हैं, अ, इस रेस में शामिल हैं, जहां पर अनिल जैन, पवन शर्मा, परवेश साहिब सिंह, तो वहीं मीनाक्षी लेखी, गौतम गंभीर, तमाम तरह के लोग हैं। अब देखना होगा कि किसे ये पद मिलता है।
अब आपको क्या लगता है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं। बाकी तमाम जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलेंगे अगले वीडियो में। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।